प्रिदोस्तो नमस्का सागत है आपका अपने कारेकन BHS जोतिस में दोस्तो आज मैं चर्चा करूँगा जोतिस में ऐसे ग्रह के बारे में जिसके बारे में अभी तक आपको बहुत लोगों को ही पता नहीं होगा और वो ग्रह होता है वर्स कुंडली में जैसे आपकी जन्म कुंडली होती है वैसी आपकी वर्स कुंडली भी होती है उस वर्स कुंडली में एक ग्रह जो होता है वो होता है मुन्था जो की बहुत ज़्यादा जिसका प्रभाव हमारे वर्स बर हमारे जीवन में होता रहता है नो ग्रहों तो आपने सुने होंगे नो ग्रहों के अलावा जो ये मुन्था जो ग्रह होता है वो सभी ग्रहों की माता कहिला जाती है अगर मैं ये कहूं तो अतिसयोक्ती नहीं होगी अब मैं बात करूँगा कि इस मुंथा ग्रह को वर्सकुंडली में जो है कैसे देखते हैं इसको कैसे निकाल करके इसको वर्सकुंडली में स्तापित करते हैं सपोस करो कि आपकी जो उम्र है इस तेम वो 26 साल है ब्यान से सुनिए सपोस करो कि आपकी उम्र 26 साल है 26 में अब आप ये देख लीजे आपकी जो जन्म कुणली है उसका लगन कौन सा है suppose को उसका लगन जो है तुला लगन है तुला लगन मनी वहाँ पर लगन में क्या नमबर लिखा रहेगा 7 नमबर लिखा रहेगा 26 प्लस 7 कितना हो गया 33 33 में डिवाइड़ वाई 12 कर लो 33 से 24 किया 9 अब आपकी वर्स कुंडली में जहां पर भी 9 लिखा होगा वहीं पर मुन्था होगा अब दुबारा आजिए वर्स कुंडली सपोस करो कि आपकी मिथन लगन की वर्स कुंडली बनती है और आपका जो 9 नमबर होगा वो सब्तम अस्तान पर होगा तो मुन्था आपके सात्मे अस्तान पर आ जाएगा यानि इस वर्स कुंडली में आपका जो मुन्था होगा वो सात्मे घर में होगा साथ में घर के रिकार्डिंग वो आपको फल देगा एक दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ सपोर्ज करो आपको 26 साल चल ले हैं उसमें एक और जोर दीजिये 27 हो गया उसको 12 से भाग दीजिये 12 दूनी 24 27 से 24 गए 3 अब आपका जो लगन है लगन कुंडली में जो लगन है वो तुला लगन है यानि साथ नमर है अब उसमें तीन अंक और जोर दो साथ आठ नो यानि जो तीन अंक हमने यहां से लिया है वो लगन से तीन अंक जहां पर आता है तो वो अंक आया नो तो ठिक उस इसाफ से भी और इस इसाफ से भी 9 अंक आता है जो कि वर्स कुंडली में 9 अंक आपके सब्तम भाव में है तो सब्तम भाव के रिगार्डिंग आपको मुन्था जो है इस वर्स फल देगा अब मैं बात करूँगा कि मुन्था किस भाव में किस प्रकार का फल देत तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब केजे, लाइक केजे वो सेयर जरूर केजे मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको जोतिस सी बारिक से बारिक जो है बातें आपको बताने की कोशिस करता हूँ जिस से आपका ज्ञानवर्दन हो और आपके जीवन में उसको अपनाने के लिए जीवन में अगर आप उसको अपनाते हो तो आपको सुक्स स्मूर्दी मिले आपको घर में आपके घर में खुशाली हो तो चर्चा करेंगे कि अगर मुंत्ह जो है अगर आपके लगण भाव में ही होगा ऐसा तो है नहीं कि केवल एकी के लिए बात करूँआ हो सकता है कि वो लगण में आ जाए यह जो जिसका 26 वर्सता उसके लिए वो 7 व्सतार में आएगा लेकिन औरों के लिए वो लगण में दूसरे भाव में ऐसे तोटल 12 वाव में किसी भी भाव में हो सकता है तो सब्वोच करो कि आपका मुंत्ह वर्सकुंडली में अगर लगण भाव में होगा तो आपको मान प्रतिष्टा आपकी बहुत अच्छी होगी आपके परिवार में, आपके अलोस-अलोस में, आपके रिस्तदारी में आपकी मान प्रतिष्टा बहुत अच्छी होगी अगर मुन्था दूसरे भाव में होगा, तो आपका धन का आगमन आपके पास पूरे साल खुरता रहेगा धन की आपको कोई कमी नहीं रहेगी अगर मुन्था आपके तीसरे भाव में होगा, तो आपकी भाईों के साथ बहुत अच्छे ताल में लेंगे भाईों के साथ आपका बहुत अच्छा सयोग रहेगा, भाईों के साथ आपका जो है अच्छी अंदरस्टेंडिंग रहेगी अगर मुंता चौते भाव में होगा तो ये पक्का है कि आपके सरीर में दर्द होगा आपके सरीर से रोग हो सकते हैं आपका सरीर में आपको बहुत जादा आलस आएगा आपको छोटा सा छोटा काम करने के लिए भी आलस जरूर आएगा अब मैं बात करूँगा अगर मुन्था जो है पंचम अस्तान में होगा तो आपको धनलाब अवस्य होगा चाहे किसी भी रूपे होगा लेकिन आपको धनलाब जरूर होगा अगर मुन्था छट्टे हस्तान में होगा तो आपको जो है रोग जो है आपके पुराने रोग जरूर जागरत होगे हो सकता है कि नए रोग हो जाएं लेकिन रोगों से छुटकारा पाना आपको पूरे साल लगा रहेगा यानि रोग से आपको पूरे साल लड़ना अब बात करूँगा मुन्था अगर सब्तम भाव में होगा मुन्था अगर सब्तम भाव में होगा तो धन की हानी जरूर होगी धन आएगा लेकिन धन वैसे चले जाएगा और धन ऐसे जाएगा जैसे जिसका कोई मतब नहीं है जहांसे कोई फल नहीं मिलने वाला है जहांसे क कोई फाइदा ने हो सकता कि किसी ने मांगा और आपका धन वापिस नहीं आया, ऐसे ही आपका धन चले जाएगा, अगर आप बात करेंगे मुन्था अगर अस्तमस्तान में होगा, तो सत्र आपको बहुत परिशान करेंगे चाहे वो नौकरी में हो चाहे वो बिजनिस में हो चाहे वो औरस औरस में हो आपके पीछे सत्र जरूर किसी दे किसी रूप में जरूर लगे रहेंगे अगर मुन्ता नवमस्तान में होगा आपको भाग्य का उन्नती आपकी होनी पक्की है यह मैं आपको 100% गरंटी देता हूँ अगर मुंता दसम अस्तान में होगा तो कारे में आपको सिद्धी मिलेगी हो सकता कि आपका प्रमोशन हो अगर नौकरी करते हो हो सकता आपका इंटिमेंट अच्छा हो जाए हो सकता आपके ट्रास्फर के साथ साथ आपको इंटिमेंट भी बहुत अच्छा मिले हो सकता कि व्यापार में आपको बहुत अच्छा लाबो नई ऐसाइटमेंट मिले आपको मिले जिससे आपको फाइदा हो अगर मुन्था ग्यार्वे अस्तान में होगा तो धनलाब आपको चरूर होगा किसी ने किसी रूप में आपके घर में धन का आगमन लगा रहता अगर आपका मुन्था बार्वे अस्तान में होगा वर्स कुंडली में तो पक्का है कि आपको धन की हानी होगी धन आएगा लेक समस्तान में और बारवे स्तान में कभी भी अच्छा फल नहीं देता है बाकिय स्तान में मुन्था अच्छा फल देता है और मुन्था इन स्तान में अगर होगा तो साल में वर्स कुंडली में आपको जरूर किसी रूपे लाव जरूर होगा आज की जानकारी इतने ही अगली ज ट्रॉपिक के साथ आपके साथ प्रस्ट होगा तब तक के लिए बहुत-बहुत परणाम वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत आवाब